हेलो बच्चों, मैं GUDDU SIR आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। बच्चों, आज मैं आपके सामने इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थ्योरम लेकर आया हूं। कहने का मतलब बाइसेक्टर थ्योरम लाया हूं इंटरनल वाला, ठीक है, और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए, आप जब क्वेश्चन लगाते हो तो उसमें इसका यूज भी है। तो ये कैसे आया, कैसे नहीं आया, सबसे पहले हम इसके बारे में यहाँ पर चर्चाएं करेंगे और इसको दिखाएंगे कि इसका प्रूफ क्या होता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए ताकि अच्छे से ये समझ में आ जाए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो कृपया जो है आप जो है, अ, जो triangle का प्लेलिस्ट है वहाँ पर जा कर के बाकी स्टार्टिंग के वीडियो देख लें ताकि इसको समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए समय को ना नष्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबा दें। चलिए ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन कह क्या रहा है, इसमें लिखा क्या है। देखिए लिखा, ये देखिए इसका वो लिखा है, स्टेटमेंट लिखा है थ्योरम का। क्या लिखा है? Prove that internal bisector of an angle of triangle divide the opposite side internally in the ratio of the side containing the angle. कहने का तात्पर्य क्या है कि जैसे आपके पास में मान लीजिए कि ये triangle है, ठीक है, ये आपका triangle है, क्लियर हो गया, और इस triangle का नाम है ए बी सी। ध्यान दीजिएगा, इस triangle का नाम है ए बी सी। अगर ये जो है, मान लेता हूं कि इस ये एंगल जो ए, मतलब एंगल ए देख रहे हो, अगर इसको डिवाइड कर दिया जाए, क्या कर दिया जाए, डिवाइड कर दिया जाए, मतलब ये जितना उतना ये है, ठीक है। तो इसमें आपको ये बताना है कि अब मान लेता हूं ये डी है, अगर ये डिवाइड कर रहा है तो आप इसमें क्या प्रूव करने के लिए कह रहा है, कह रहा है कि ये जो साइड का ये जो यहां पर जो कट कट किया है, इनका, इनका रेशियो इनके, इनके रेशियो के बराबर होगा। अर्थात यहां पर देखिए, यहां पर आपको प्रूव करना है, ध्यान दीजिएगा। पहली बात तो देखिए यहां पर आपको क्या प्रूव करना है, प्रूव दैट, यहां लिख दे रहा हूं प्रूव दैट। क्या आपको प्रूव करना है, ध्यान दीजिएगा, आपको यह प्रूव करना है कि बीडी, बीडी और किसका, बीडी का, ध्यान दीजिएगा, बीडी और डीसी का जो रेशियो है डीसी का, वही रेशियो इन दोनों लाइनों को होगा, ठीक है। किसका किसका होगा, ए, देखिए ध्यान दीजिएगा, ए बी और ए सी का होगा। ये आपको प्रूव करना है, कितना आसान है ना, ठीक है। और यहां पर गिवन में क्या दिया है, गिवन में, गिवन में केवल इतना दिया है कि जो एडी है, एडी जो देख रहे हो इज अ बाइसेक्टर है, वो बाइसेक्टर किसका बाइसेक्टर है, एंगल ए का, ये गिवन में है। तो कह रहा है कि अगर ये जो है बाइसेक्टर हो, एडी जो है बाइसेक्टर हो, इसका किसका, एंगल ए का, तो इसका और इसका जो रेशियो होगा वो किसके बराबर होगा, इन दोनों के रेशियो के बराबर होगा। अर्थात बीडी और रेशियो डीसी जो होगा वो किसके इक्वल होगा, ए बी रेशियो ए सी के इक्वल होगा। तो बी डी देखिए, बी डी रेशियो डी सी को हम लिख सकते हैं बी डी अपान डी सी, और ए बी रेशियो ए सी को हम क्या लिख सकते हैं, ए बी अपान ए सी लिख सकते हैं। तो है एकदम आसान कि नहीं है, यही यहां पर कह रहा है, ठीक है, इसी को प्रूव करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहां पर कंस्ट्रक्शन करेंगे। क्या करेंगे भाई, कंस्ट्रक्शन करेंगे। कंस्ट्रक्शन का मतलब यहां पर देखिए रचना, कंस्ट्रक्शन। देखिए कंस्ट्रक्शन में क्या करेंगे, देखिए कुछ नहीं करेंगे, ड्रा करेंगे। इसके जो आप देख रहे हो ना यहां पर, ध्यान दीजिएगा, जो यहां पर एडी देख रहे हो इसके पैरेलल, इसके पैरेलल एक जो है लाइन ड्रा करेंगे। चलिए ड्रा, ड्रा करके देखते हैं कौन सा लाइन जाता है। ये देखिए इसके जो है पैरेलल हो गया, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसके पैरेलल हमने एक लाइन ड्रा कर दिया। तो यहां लिखेंगे ड्रा, जो लिख रखा किया वही लिखूंगा, ड्रा, ठीक है। क्या किया, सी ई, इसका नाम लिख देता हूं ई, और इसको बढ़ाने पर, क्योंकि ये मान लेता हूं कि ई पर काट रहा है, सपोज that, ठीक है, यहां पर मान लिया ई, बात समझे नहीं समझे, मतलब इसको जब मैंने बढ़ाया आगे की ओर तो ई पर काट दिया। तो यहां पर लिख दिया draw C E parallel to किसके, डी ए के, ठीक है। और क्या किया, प्रोड्यूस्ड, यहां तक तो समझ में आ गया होगा। मैंने क्या किया, मैंने यहां पर देखिए ड्रा कर दिया, सी ई के पैरेलल कौन, डी ए कर दिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करूंगा, मीटिंग ए बी, क्या लिख देंगे आप, meeting, meeting B A produce, meeting B A produce, produced at E, ठीक है। माने ये कहां पर जब मिला, बी ए को जब प्रोड्यूस किया तो ई पर मिल गया। क्लियर हो गया नहीं हो गया? तो चलिए इसका नंबरिंग कर लेते हैं। इसको मान लिया वन नंबर, इसको टू नंबर मान लिया, इसको थ्री नंबर मान लिया, इसको इस एंगल को फोर नंबर मान लिया। तो अब यहां पर देखिए इसका आइए प्रूफ देखते हैं, प्रूफ। तो यहां पर आ जाइए, प्रूफ पे प्रूफ यहां पर डालिए, लिखिए, ठीक है, प्रूफ हो, ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। प्रूफ पे आ जाइए। तो प्रूफ में देखिए क्या होगा, देखिए बिल्कुल आपको माइंड नहीं लगाना है, ना लगाने दूंगा, देखना भी, आप बिल्कुल ऐसे ही समझ जाओगे, बिल्कुल इसमें आपको माइंड लगाने की जरूरत। आपको यहां तक देखिए ये बातें तो आपको अच्छे से यहां तक पता हो गया होगा। मैंने कुछ अभी तक मैंने किया है, मैंने एक सी ई जो है लाइन डाल दिया है, किसके पैरेलल, इसके पैरेलल डाल दिया है। तो प्रूफ में देखिए ध्यान दीजिएगा, क्या ध्यान दे रहे हो, हेयर हेयर क्या देख रहे हो कि एडी जो है वो किसके पैरेलल है, सीई के। एडी जो है या डीए जो है किसके पैरेलल है बताओ, या इसने लिख दो, जैसे लिखा वैसे कर दो, एकदम सेम टू सेम कर दो, डिट्टो, ठीक है। कौन क्या लिखा, जैसे यहां पर लिखा है कि सीई जो है, ठीक है, वो पैरेलल है किसके पैरेलल बताओ, डीए के। अगर सीई जो है डीए के पैरेलल है एंड, एंड और ये एसी जो है ट्रांसवर्जल लाइन है, and AC is transversal line. अगर ये ट्रांसवर्जल लाइन है तो ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल होंगे, क्यों, अल्टरनेट। भाई आप देख लीजिए ये कौन सा, इसे बाहर मैंने फिगर बना लिया, ए और यहाँ डी है, और ये कौन है, ये आपका ये सी है, और यहां पर मान लेता हूं ई है, ये वाला लाइन, ठीक है। और इसको ए सी काट रहा है, देखो ये ए सी ऐसे काट रहा है, तो इधर वाला क्या लिखा है, थ्री लिखा है, इधर वाला टू लिखा है। तो भाई ये तो अल्टरनेट एंगल बन गया ना, ये दोनों नहीं बन गया बताओ भाई, ये दोनों पैरेलल है, इसको ये ट्रांसवर्जल लाइन काट रहा है, तो ये दोनों आपस में अल्टरनेट हुए ही नहीं हुए। तो यहां पर एंगल जो टू होगा वो किसके इक्वल होगा, एंगल थ्री के इक्वल होगा। क्लियर हो गया होगा बात यहां तक, ठीक है। इसको एक नंबर बना के छोड़ दो। एंड दूसरी चीज देखिए, अगेन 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 में क्या देख रहे हो, <clears throat> देखिए ध्यान दीजिएगा अगेन में, ठीक है, अगेन में देखिए ध्यान दीजिएगा क्या हो रहा है। अगेन में मैं ये देख रहा हूं कि फिर से वही बात, सीई जो है सी पैरेलल है डीई के, डीए के, है कि नहीं। जो सीई देख रहे हो ये पैरेलल है डीए के। अब की बार इसको मैंने यहां से क्या कर दिया, इसको यहां से मैंने हटा दिया, इसको हटा दिया यहां से, ठीक, इसको मिटा दिया। पहला लाइन नहीं, पहला पहले जो कह रहा वही कर रहा हूं। और एक लाइन देखिए ये है, गया है, कौन सा, ए ई गया, मतलब बी ई गया है, ए से होती हुई, तो ऐसे एक लाइन गया, देखो ऐसे गया है कि नहीं गया है। और यहां पर देखिए क्या लिखा है इधर इस साइड में, इसमें वन लिखा है और यहां पर फोर लिखा है, लिखा है नहीं लिखा है। तो अब यहां पर मैं क्या देख रहा हूं कि जो एंगल वन है, देखिए एंड यहां, यहां पर लिख दे एंड, इसको पूरे लिख देता हूं, एंड ए, यार ए नहीं है बी है, ठीक है, एंड बी ई, भाई देखिए बी ई था ना, यहां बी लिखा है ना यहां पर, यही तो है, and B E is transversal, क्या है, ट्रांसवर्जल। और ये किसके उसे है, अल्टरनेट, आप लिख दीजिएगा अल्टरनेट, इंटीरियर अल्टरनेट, ठीक है। और यहां पर देखिए ये क्या हो रहा है, देखिए ये आपका करस्पॉन्डिंग एंगल है, है कि नहीं दोनों। तो एंगल वन जो होगा वो किसके इक्वल है, एंगल किसके, फोर के, क्यों, करस्पॉन्डिंग एंगल है, करस्पॉन्डिंग, ठीक है। तो अब ये बातें भी आपके माइंड में आ गया होगा, ये टू नंबर बन गया, ठीक है। और अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, इसके बाद, इसके बाद इधर लिख देता हूं, ठीक। अब यहां पर तो इत-, इतना तो आज बात आपको अच्छे लगा होगा। और यहां पर देखिए AD is bisector of angle A, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसलिए एंगल जो वन होगा वो एंगल टू के बराबर होगा, क्योंकि बाइसेक्ट कर रहा है तो वन टू बराबर होगा कि नहीं। तो यहां पर देखिए गिवन में है एंगल, देखिए AD is Bisector of angle A. अगर एडी जो है ए का बाइसेक्टर है तो ये एंगल जो होगा इधर वाला इधर वाला दोनों बराबर होगा। भाई बाइसेक्ट का ही मतलब होता है कि बराबर बांटना कि नहीं। और एंगल वन, वन किसके बराबर है, फोर के बराबर है, तो वन जो है वो फोर के बराबर है। और जो टू है, देखिए यहां पर ध्यान दीजिएगा, टू जो लिखा है वो थ्री के बराबर है, तो यहां टू की जगह मैंने लिख दिया थ्री। इसका तात्पर्य क्या हुआ, एंगल थ्री और फोर बराबर हो गए। अब यहां पर देखिए इन triangle B C E, ठीक है, in triangle, in triangle B C E, इसमें देखिए क्या हुआ, एंगल फोर जो है एंगल थ्री के बराबर है, है कि नहीं, बी सी ई नहीं, ए सी ई, ए सी ई, बी सी नहीं, ए सी ई, ठीक है। तो ए सी ई में क्या देख रहे हो कि ए सी में, ए सी ई में क्या देख रहे हो कि थ्री फोर के बराबर है, तो थ्री के सामने कौन सी लाइन है, थ्री के सामने देखो ए ई है, तो थ्री के सामने ए ई है, तो यहां ए ई लिख दिया क्योंकि थ्री के सामने ए ई पड़ रहा है ना, और फोर के सामने कौन पड़ रहा है, देखिए इधर सी ई पड़ रहा है कि नहीं, देखिए ओ सॉरी, फोर के सामने क्या पड़ रहा है, ए सी पड़ रहा है। भाई इसके सामने तो ये लाइन है ना, ये लाइन कौन सा, ए सी, फोर के सामने ए सी है, और थ्री के सामने कौन सी लाइन थी, ये वाली लाइन थी, ये, ये जो गया है ए ई, तो यहां लिख दिया। अब देखिए क्या करेंगे, अब सारा काम कंप्लीट हो गया। हम जानते क्या हैं, हम क्या जानते हैं, इन triangle पूरे में क्या नाम है, बी सी ई में, तो यहां पर लिखेंगे बी सी ई इन विच, जिसमें क्या लिखा है बताओ, बी सी ई में हम देख रहे हैं कि जो हमारे पास ए डी है वो सी ई के पैरेलल है। क्या है इसमें लिखा भी है, हमने इसको कंस्ट्रक्शन किया था, सी ई जो है वो पैरेलल है किसके, डी ए के। अगर ये डी ए के पैरेलल है तो आपको जैसा कि जानकारी है कि आपका यहां पर क्या होता है, यहां पर क्या लगता है, बीपीटी थ्योरम लगता है। भाई देखिए आप खुद देख लीजिए कि आप इसको मैं मिटा दे रहा हूं, ठीक है। आप क्या देख रहे हो, आप ये देख रहे हो कि जो बी सी ई कौन सा है, बी सी ई, आप इसको लिख लो पहले यहां पर, पहले आप लिख लो बी सी ई, और ए डी जो है पैरेलल है, ए डी यहां पर लिख दे रहा हूं डी और ए, देखो वही है ना पूरा बी ए सी ई, तो बी ए ई लिख दिया। और फिर क्या है बी डी सी, तो बी डी सी मतलब यही लिखा ना हम इसमें। अब इसमें बहुत ज्यादा कचरा हो गया था इसीलिए मैंने बाहर कर लिया, इसको बना लिया, ठीक है। अब यहां पर देखिए अगर ये बेस है, ये अगर ये इसके पैरेलल हो गया तो सीधा सीधा यहां पर बीपीटी थ्योरम लग जाएगा। क्या लगेगा भाई, बीपीटी। तो आप ये बिल्कुल इसमें दिमाग ही नहीं लगा रहे हो, तो यहां लिखोगे बाई बी, समझिएगा यहां पर B P T theorem, by B P T theorem, ठीक है। और आप क्या जानते हो, थ्योरम, ठीक है। बीपीटी थ्योरम क्या कहता है कि जिस रेशियो में ये लाइन ये लाइन बटेगा उसी रेशियो में ये भी लाइन बटता है। कहने का मतलब अगर मैं यहां पर लिख दूं कि B D upon D C, यहां पर समझिएगा, अगर मैं लिख दूं बी डी अपॉन में क्या डी सी, तो ये इक्वल होगा किसके, बी ए अपॉन ए ई के इक्वल होगा। किसके होगा, बी ए अपॉन ए ई के इक्वल होगा ना। बात समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है भाई? यही तो बीपीटी होता है कि इसका और इसका रेशियो इक्वल होगा इसके और इसके रेशियो के। तो जैसे लिखा B D upon D C, तो इक्वल किसके होगा, बी ए अपॉन ए ई के। और मैं देख रहा हूं कि जो हमारे पास में, चूंकि हमारा जो ए सी है वो किसके इक्वल है, ए ई के इक्वल है। ये देखिए मैंने निकाला है यहां पर ना, निकाला है नहीं निकाला है। तो यहां पर मैंने लिखा B D upon D C लिख दिया ना यहां पर, और यहां बी ए लिखा है, बी ए, और यहां पर क्या है, ए ई है। तो ए ई को मैं क्या लिख सकता हूं, ए सी लिख सकता हूं। तो यही मुझे प्रूव करना था, देखिए यही है B D upon D C और ए बी अपान ए सी। या इसी चीज को और अच्छे से कर सकते हो क्या कि यहां लिख सकते हो बी डी अपॉन डी सी और जो बी ए है उसको आप ए लिख सकते हो, ए बी अपान ए सी लिख सकते हो। तो भाई यही तो प्रूव करना था। तो देखिए कितना आसान तरीके से ये आपका बाइसेक्टर थ्योरम आपका प्रूफ हो गया। तो उम्मीद कर रहा हूं ये अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर अच्छे समझ में आ गया है तो आप इसको अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। और जो है हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबा दें कि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो बनाए जा रहे हैं उसके लिंक तक कि आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। और मैं कोशिश कर रहा हूं, देखिए आप खुद भी देख रहे होंगे कि मैं triangle के सारे क्वेश्चन लगाने के लिए एकदम पूर्णतया लग चुका हूं और उम्मीद ये करता हूं कि जल्दी से जल्दी ये सारे क्वेश्चन मैं कवर कर लूंगा और आपके पास एक अच्छा जो है बेहतरीन सोल्यूशन भेजने का जो है कोशिश करूंगा। सबसे पहले यहां पर पढ़ते हैं क्या लिखा है यहां पर। In the given figure O A, देखिए यहां पर क्या लिखा है, A B and C are point on O P comma O Q and O R respectively, ठीक है। और दूसरी चीज यहां पर क्या लिखा है, सच that, इस प्रकार है कि, ठीक है, ए बी जो है पैरेलल है पी क्यू के और बी सी जो है पैरेलल है क्यू आर के, और हमको शो क्या करना है, ए सी पैरेलल होगा किसके, पी आर के। तो बिल्कुल यहां पर सोचने की जरूरत नहीं है, केवल आपको एक काम करना है। वो काम क्या है पहले आप समझिएगा। काम यह है कि पहले गिवन में क्या दिया, देखिए यहां पर क्या दिया है, दिया सबसे पहले क्या दिया है यहां पर, देखिए एपी जो है वो पी क्यू के पैरेलल है। तो यहां पर देखिए हमारी बात समझो, एपी देखिए ए बी जो है पी क्यू के, तो ए बी देखो कहां पर है, यहां पर ए बी ये दिख रहा है, ये देखो ये ए बी है, और पी क्यू कहां दिख रहा है, ये पी क्यू है। अगर मैं इसको बाहर निकाल लूं क्या होगा, देखिए एपी और पी क्यू बाहर निकला है ना, यही तो है। देखिए एपी, देखिए ए बी और पी क्यू, तो ये triangle कौन बनाएगा, देखो ध्यान दीजिएगा, ये और ये triangle कौन सा बना रहा है, ये तो triangle बन रहा है। देखो तो जो दिया हो उसी से triangle बनेगा। तो क्या बना है देखिए, ये बना हुआ है, ध्यान दीजिएगा, क्या नाम इसका, ये था ए बी और यहाँ पी, यहाँ क्यू है, यहाँ ओ है, ठीक है, यही तो बना कि नहीं बना है, ध्यान दीजिएगा। तो अब यहां पर आप देखिए इसमें क्या हो रहा है, अगर ये दोनों आपस में पैरेलल हैं तो triangle कौन सा, पी ओ क्यू है। तो यहां लिखोगे in triangle P O Q in which, in which क्या देख रहे हो कि जो है, जो लिखा है ए बी जो है वो पैरेलल है किसके, पी क्यू के। तो सबसे पहली बात तो देखिए, जो हम फिगर बनाते हैं वो हम यहां से देख करके बनाते हैं, अपने मन से कुछ भी दिमाग नहीं लगाते इसमें, हम आपको कई बार बता चुके हैं। तो यहां पर हम लोगों को करना क्या है, हम लोगों को केवल सिंपल से एक काम है। भाई देखिए लिखा था कि ए बी वो पी क्यू के पैरेलल है, तो पहले मैंने ए बी देखे बना लिया, पी क्यू यहां बना लिया और इसको घुमाया तो triangle क्या बना था, पी ओ क्यू बना था, पी ओ क्यू बना था। तो वही तो मैंने बनाया कि नहीं बनाया। और जब भी कभी आपको पता है कि अगर किसी भी triangle में, जैसे ये triangle है और बेस ये है, ये तो बेस है ना, बेस के पैरेलल अगर कोई लाइन मिल जाए तो वहां पर क्या लग जाता है, बीपीटी थ्योरम। तो आप लिखोगे बाई बीपीटी थ्योरम, ठीक है, थ्योरम। तो बीपीटी थ्योरम में क्या होता है कि देखिए आप क्या लिखोगे, आप चाहो तो इधर से नीचे जा सकते हो, चाहो ऊपर से इधर से इधर से इधर जा सकते हो, जो चाहो वो कर सकते हो। तो यहां पर देखिए आप क्या लिख सकते हो, ओ ए अपान ए पी, देखिए ध्यान दीजिएगा, ओ ए अपान ए पी इक्वल में क्या बनेगा, जैसे ओ ए अपान ए पी बना, उसी प्रकार से O B upon B R B Q बन जाएगा। कौन बन जाएगा, O B upon B Q बन जाएगा। इस तरह मैं बहुत बार आपको बता चुका हूं, बहुत बार बता चुका हूं बीपीटी में कि नहीं, ये तो बहुत बार आप इसको अच्छे सीख ही चुके हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको। इसके बाद देखिए क्या है दूसरी चीज, दूसरा नंबर यहां पर ध्यान दीजिएगा, आपकी बार क्या कह रहा है, कह रहा है कि बी क्यू जो है, बी क्यू जो है, ओ सॉरी बी सी जो है वो क्यू आर के पैरेलल है। तो बी सी कहां पर है, ये बी सी है और क्यू आर कौन है, ये लाइन है, ठीक है। तो कहने का मतलब triangle कौन मिल रहा है, ये वाला मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है मुझे, कौन सा, क्यू आर ओ मिल रहा है, मतलब ये वाला triangle, ध्यान दीजिएगा ये वाला मिल रहा है, ए ये देखिए क्यू आर ओ और बीच में क्यों है, बी सी पैरेलल है, देखो मैंने ये बना लिया। तो आप पहली बात तो फिगर ऐसे बाहर निकाल लिया करो इसमें से, तो आपको दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए मैं क्या देख रहा हूं, देखो बीसी जो है पैरेलल है क्यूआर के, तो देखिए बीसी जो है वो क्यूआर के पैरेलल है, ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है। मैं इस फिगर को, ये वाला फिगर जो देख रहा हूं, ये वाला, ये वाला जो फिगर देख रहे हो, इसको मैंने बाहर ले लिया। अब आप कहोगे सर कैसे जान गए कि ये फिगर बाहर लेना, क्योंकि यहां पर लिखा है कि बीसी जो है वो क्यूआर के पैरेलल है, तो मैंने देखा कि यही triangle है एक ऐसा है जिसमें ये चीज आ रहा है कि नहीं, तो आपने इस तरह कर दिया। अब आप देख रहे हो कि बेस के जो है ये पैरेलल है बीसी, ठीक है, अगर बेस के पैरेलल है तो यहां पर भी बीपीटी थ्योरम लगेगा। तो आप यहां पर क्या लिखोगे, इन triangle, triangle का नाम बताइए जरा क्या है, क्यू ओ, ये ओ है, ठीक है ना, Q O R, Q O R, ठीक है, इन विच, इन विच क्या है, क्या दिख रहा है इन विच में? दिख रहा है कि जो बीसी है वो पैरेलल है किसके, क्यूआर के। अगर बीसी जो है क्यूआर के पैरेलल है तो इसका क्या तात्पर्य होता है भाई, यहां पर लगेगा बीपीटी, मतलब बाई बीपीटी थ्योरम, ठीक है। तो अब यहां पर बीपीटी थ्योरम हो गया। तो बीपीटी थ्योरम क्या कहता है, देखिए ध्यान दीजिएगा, बीपीटी ये कहता है, ध्यान दीजिएगा, बहुत आसान सी चीज अब मैं बोलने वाला हूं, आपको यहां पर बिल्कुल दिमाग नहीं लगाने दूंगा। बीपीटी ये कहता है कि जिस रेशियो में ये दोनों होगा उसी रेशियो में ये भी होगा, मतलब जैसे जिस रेशियो में ओ सी और ओ आर होगा, देखिए यहां पर समझिए, जैसे लिख दिया क्या, ओ सी अपान ओ आर, क्या लिख दिया, ओ सी अपान ओ आर, तो उसी रेशियो में कौन होगा, O B upon B Q होगा, ओ बी अपान कौन होगा, बी क्यू हो जाएगा। ये बातें आपको अच्छे से माइंड में आ गया होगा। चलिए ठीक है, तो एक चीज यहां पर देखिए, ये क्वेश्चन नंबर टू हो गया। अब मैंने दोनों ही क्वेश्चन में देख रहा हूं कि राइट हैंड साइड दोनों के बराबर हैं, देखो दोनों के बराबर हैं नहीं बराबर हैं, तो अगर दोनों के राइट हैंड साइड हैं बराबर तो यहां पर लिख दीजिए फ्रॉम वन एंड टू, ठीक है। और वन एंड टू में क्या है, देखिए राइट हैंड साइड दोनों के बराबर हैं, तो ये दोनों आपस में लेफ्ट वाले दो दोनों हैं, ये दोनों तो भी तो आपस में बराबर हो जाएंगे, अर्थात ये जो ओ ए है वो इक्वल हो जाए अपान ए बी, ए पी है, ये इक्वल किसके हो जाएगा, ओ सी अपान ओ आर के हो जाएगा, ओ सी अपान ओ आर के हो गया। और मैं देख रहा हूं ये चीज हो गया कि नहीं हो गया। अच्छा एक चीज यहां पर समझो, ये चीजें समझ में आ गई नहीं, O P O A upon A P equal to O C upon O R हो गया, हो गया नहीं हो गया। चलिए इसको अगर अब मैं फिगर यहां बनाना चाहूं तो बनाइए ओ ए पी, यही तो बनेगा। देखिए ओ ए पी इसके लिए यही बनेगा, देख लो इसके लिए, और इसके लिए क्या बनेगा, ओ फिर सी आया फिर आर आया, तभी तो बनेगा ये, और मिला दिया इसको और इसको इसको मिला दिया। तो आप यहां पर ध्यान दीजिएगा ये कब बनेगा, देखिए जैसे ओ, देखिए ओ ए अपान ए पी, फिर ओ सी अपान ओ, मतलब यहां पर क्या आएगा ओ सी, और यहां पर देखिए ओ आर लिखा है क्या, यहां पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है ओ आर। तो यहां पर थोड़ा सा एक चीज यहां पर ध्यान दीजिएगा, ये ओ आर नहीं है, ठीक है, ये सी आर लिखा है, क्यों, क्योंकि ओ सी अपान सी आर होगा ना यहां पर, ठीक, तो इसको सही कर लीजिएगा। तो यहां पर क्या हो जाएगा, ये सी आर है, क्लियर हो गया नहीं हो गया। तो इस प्रकार से ध्यान दीजिएगा कि मैं क्या कर रहा हूं, ओ सी अपान सी आर, आ रहा ही नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है, ये कन्वर्ज ऑफ बीपीटी के द्वारा क्या हो जाएगा, अगर ये इसका और इसका रेशियो किसके बराबर है, इन दोनों के रेशियो के बराबर है, तो इसका मतलब हुआ कि जो ये दोनों देख रहे हो ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, पैरेलल। कहने का मतलब जो हमारा एसी है वो पैरेलल हो जाएगा किसके, पी आर के पैरेलल हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, जो कि यहां पर आता है। देखिए इस वाले में ध्यान दीजिएगा किसमें आता है, जो ये छूटा हुआ है ये वाला, ये जो पोर्शन देख रहे हो ना, ये देखिए पोर्शन, यही पोर्शन हमने बनाया भी, देख लो वो फिगर वही बना, देखिए ओ ओ पी आर, तो देखिए क्या बना, ओ पी आर, और देखिए बीच में क्या है, ए सी, तो देखिए बीच में ए सी आ गया। तो मतलब ये वाला फिगर ही जा करके ये जो देख रहे हो इधर वाला कौन सा, पी ओ आर, ये जो देख रहे हो यही बना है, यहां पर बना दिया नहीं बना दिया। और देखिए आपको प्रूफ क्या करना था, A C parallel to P R, यही प्रूफ भी करना था, तो यही तो आपका प्रूफ हो गया। तो देखिए आपने कहीं माइंड लगाया, कहीं भी आपने माइंड इसमें नहीं लगाया, और देखिए आपका ये क्वेश्चन बेहतरीन ढंग से प्रूव हो गया। तो अब देखिए अगर ये वीडियो आपको अच्छे समझ में आ गया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबा दें ताकि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो बनाए जा रहे हैं उसके लिंक सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you.